नमस्कार दोस्तों, मैं सरोज पांडे। आज गुरुवार है। मेरे दो गुरु हैं, ओशो और मेरी गरीबी। इन दोनों ने मुझे बहुत कुछ सिखाया है। ओशो ने जितना भी ध्यान विधि सिखाया, जितना भी योग सिखाया और बहुत सारे परिस्थितियों से निपटने के लिए ओशो ने ऐसे ऐसे सजेस्ट सजेशन मुझे दिए हैं, जिसने मेरे जीवन को मजबूती दी है। जैसे ओशो कहते हैं, प्रेम दोगे तो प्रेम ही लौट कर मिलेगा। ज़रूरी नहीं कि उसी आदमी से मिले, किसी और से भी मिलेगा, लेकिन मिलेगा। और अगर गालियाँ दोगे तो पलट कर गालियाँ ही मिलेगी। ज़रूरी नहीं है कि उसी आदमी से मिलेगी। हो सकता है वो कमज़ोर हो, पलट कर गाली न दे पाए, कोई और देगा, लेकिन ज़रूर देगा। इस तरह की बातें जो सैकड़ों जीवन का निचोड़ है, ओशो ने हम लोग को दिया है और हमेशा देते ही रहते हैं। आज गुरुवार है, मैं चाहता हूँ कि आज मैं अपने गुरुवार को याद करूँ और मेरे गुरुदेव जो ओशो है और मेरी दूसरी सबसे बड़ी गरीबी है, ये मेरे गुरु हैं, गरीबी। जितना मुझे अपने गुरु से सीखने को मिला, उससे ज़्यादा ही मुझे अब गरीबी से सीखने को मिला। अगर सीखने को तैयार है तो। मुझे आश्चर्य है कि गरीबी के दिनों में मेरे आसपास के पचास सौ लोगों ने मेरे साथ ऐसे ऐसे दुर्व्यवहार किए हैं और आज भी करते हैं कि मुझे लगता है कि अगर मैं गरीब नहीं हुआ होता तो शायद इन सबको मैं अभी तक अपना समझ के छाती से लगाए बैठा रहता। ऐसे ऐसे लोगों ने अपना बिहेवियर मेरे सामने रखा जब मेरे पास पैसे नहीं है। समझिए कि सब कोई गुरु बन जाता है, कोई ये समझाता है, कोई वो समझाता है। प्यारे दोस्तों, गरीबी बहुत ख़तरनाक चीज़ है और हो सके तो गरीबी बहुत दिन तक जीवन में न रहे तो अच्छा है। गरीबी का अंत करना ही चाहिए। और ओशो जैसे गुरु ने जो बात हमें सिखाई है, गरीबी को ख़त्म कैसे करें, सबसे बेहतर बात तो ये है कि संसार में 800 करोड़ है, पर one of the richest man मेरे गुरु ओशो। इतना अमीर आदमी ओशो, और वही बता सकते हैं कि अमीर कैसे बने। बाकी जो भी इकोनॉमिस्ट हैं, जितने भी अर्थशास्त्री हैं, वो अपने तरह से आपको बताएंगे अमीर कैसे बने। लेकिन आखिर 96 रोल्स रॉयस वाला आदमी ओशो, जिनके पास 96 रोल्स रॉयस हो, क्या उन्हें ये फार्मूला नहीं पता है कि अमीर कैसे बनते हैं? बिल्कुल पता है। प्यारे दोस्तों, गरीबी को बहुत बहुत धन्यवाद मैं करूंगा। ये तो नहीं कहूँगा कि सबके जीवन में गरीबी आए, गलत बात है, मैं ऐसी कोई कामना नहीं कर सकता हूँ। अपने बारे में कह सकता हूँ कि मेरे जीवन में गरीबी जब जब आती है, और कहीं महीना में चार दिन तो आती है, मुझे अच्छा लगता है, बुरा नहीं लगता है। ऐसे ऐसे एक्सपीरियंस मुझे होते रहते हैं, खास करके इधर एक दो सप्ताह से तो बहुत ज़्यादा हो रहा है हमको। जब मैं देखता हूँ मेरी जेब खाली है, मेरा पर्स खाली है, दो चार दिनों तक पैसा नहीं रहता।
मुझसे कैसे कैसे तरह से लोग बात करते हैं। जब मैं पैसे मांगने जाता हूँ, ऐसे ऐसे बात लोग कहते हैं कि लगता है कि यार ये इसके लिए अपना मैंने जीवन बर्बाद कर दिया। इस बात का अफसोस होता है। मेरी वाइफ, मेरी धर्मपत्नी मुन्नी सिंह कहती थी कि किसी के लिए कितना भी कर दो, जिस दिन आप पे कोई कमी देखेगा वो आपको छोड़ देगा। ये मेरी पत्नी का कहा हुआ है। आप किसी के लिए जान दे दो, कुछ भी कर दो, लेकिन जैसे ही आप में कोई कमी देखेगा वो आपको छोड़ देगा। वो आपका गुण नहीं गाने वाला, आपके गीत नहीं गाने वाले। इसलिए सबसे अच्छी बात तो ये रही कि गुरु परंपरा में चूँकि आज गुरुवार का दिन है, ईश्वर की सबसे बड़ी इच्छा रही है कि आदमी समृद्ध हो, अमीर हो। मेरी भी इच्छा है कि आदमी समृद्ध हो, अमीर हो, पैसे से समर्थ हो, और गुरु ही ये काम कर सकते हैं। आप कहिएगा जितने भी लोग हैं, जुआरी हैं, दूसरे तरह के बिजनेसमैन हैं, पैसे वाले तो वो भी हैं, और एक से एक आलीशान बंगला है, गाड़ी है, ये सब भी तो अमीर लोग हैं। लेकिन अमीरी और अमीरी के पीछे जो बोध, जो शांति होना चाहिए, वो सिर्फ उनके पास होता है जिनका कोई गुरु होता है। और आश्चर्य है कि जो जिस लेवल का शिष्य होता है उसे केवल उसी लेवल का गुरु मिलते हैं। ये नियम को याद रखिएगा। जो शिष्य जिस लेवल का होता है वो अपने ही लेवल का गुरु ढूंढ लेता है। मुझे आश्चर्य है कि मैं बचपन से अभी तक बहुत सारे गुरुओं के पास भटका आया गया। सौभाग्य है कि मेरे सारे गुरु अच्छे हैं, अपने अपने स्टेज पर उन्होंने मेरा साथ दिया। जितने भी मेरे दर्शक हैं, अगर आपको लगता है कि आप सही हैं, आप ठीक हैं, फिर आपको गुरु की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जिसको लगता है कि मैं सही नहीं कर रहा हूँ, उसे गुरु मिलने ही चाहिए और मिल जाता है। जब मैं चोरी बेईमानी करता था, अपने कंपनी में काम करता था, छः सौ रुपया अगर मैंने ट्रक वाले को पे किया तो मैं वहाँ पर बारह सौ रुपया लिखता था और बारह सौ रुपया मुझे मिल जाते थे। बहुत मज़ा आया। मैंने तीन चार साल तक बेईमानी करने का मज़ा लिया। कंपनी में अगर सामान मंगाता था दो सौ रुपये का नाश्ता तो लिखता था तीन सौ रुपया, मुझे तीन सौ मिलते थे। लेकिन मुझे हर बार लगता था कि मैं गलत कर रहा हूँ। और एक समय आया जब मैंने अपने कंपनी के मैनेजर से कहा कि हम अभी तक गलत बिल बना रहे हैं, तो हमने बेईमानी से बहुत पैसे कमाए। 97 में जब मैंने संन्यास दीक्षा लिया, उसके बाद से लेकर के उन्नीस सौ सतानवे से लेकर आज 2 नवंबर 2023 तक, फिर मैंने बेईमानी का रास्ता नहीं पकड़ा, गलत काम का रास्ता नहीं पकड़ा। मैंने ही बेईमानी किया है, बहुत पहले किया है, संन्यास से पहले। मेरा संन्यास 1997 का है। उन्नीस सौ सतानवे से लेकर के 2023 के बीच में मैंने एक रुपए की बेईमानी नहीं की है और न कभी करूँगा। इसके पीछे मेरे गुरु का हाथ है। लेकिन अगर किसी को लगता है कि वो बेईमानी करके ही इज़ फाइन, वो ठीक है, फिर उसे गुरु की कोई ज़रूरत नहीं है, उसे गुरु की खोज नहीं है तो गुरु मिलेंगे नहीं। गुरु मिलते ही उसको है जो गुरु को खोज रहा है। मैं जब भी जीवन में कोई नैतिक गलती करता था, तो मुझे लगता था कि मुझे ये नहीं करना चाहिए। मेरी इसी तड़प ने मुझे मुझमें गुरु की तलाश शुरू करवाई और मुझे एक से एक गुरु मिले, एक से बढ़कर एक। ओशो के आने के बाद भी जीवन में बहुत सारे गुरु आते रहे, लेकिन कुल मिलाकर देखा जाए तो ऐसा कौन सा काम था, ऐसा कौन सी विद्या थी जो ओशो को नहीं आती थी। ओशो को तंत्र आता है, ओशो को मंत्र आता है, ओशो को योग आता है, ओशो को ध्यान आता है, ओशो को सामाजिक ज्ञान है। ऐसी कोई भी मेरी ज़रूरत नहीं थी जो ओशो ने मुझे नहीं दिया है और देते रहते हैं वो। सबसे जो बड़ी बात जो ओशो की देन मेरे जीवन में रही कि मुझे आदमी परखने का उन्होंने मुझे दिव्य दृष्टि दिया। बचपन से लेकर के आज तक मैंने पिछले वीडियो में बोला था कि 50 लोगों के बीच में घिरा रहता था, अपने जीवन का 24 घंटा बर्बाद किया, कई साल बर्बाद किया। अगर मुझे ओशो ने एक कृपा की, मुझे दिव्य दृष्टि दिया और जिससे मैं अब साफ-साफ देख पाता हूँ कौन आदमी गलत है, कौन आदमी सही है। गलत के पीछे न समय बर्बाद करना है, न पैसा बर्बाद करना है। सही आदमी कोई होगा उसको आदर सम्मान प्रेम जारी रहेगा। जो व्यक्ति गलत के साथ रहेगा वो क्या आगे बढ़ेगा। अध्यात्म की दुनिया में, धर्म की दुनिया में एक तो अगर किसी को लगता है कि मैं अपने किसी नैतिक रूप से गलत हूँ, मानसिक पतन है, झूठ है, बेईमानी है, चोरी है, किसी भी तरह का दोष अगर अपने आप में दिखने लगे तो समझिए आपने गुरु की खोज शुरू कर ली। अब आपके जीवन में कोई ना कोई गुरु आएंगे। लेकिन आप देखिए, मैं जितनों को जानता हूँ, चोर, झूठे, चरित्रहीन, बहुत सारी बुराई, और वो लगता है कि ठीक तो है, दुनिया ऐसी है तो हम भी ऐसे हैं, कलयुग है भाई, मेरा क्या दोष है। लोग समझते हैं कि मैं शराब भी पी लूँ तो क्या करूँ, कलयुग है, यानी कलयुग दोषी हो गया, उसका कोई दोष नहीं है। मुझे भी अपने जीवन में 100 बार से अधिक शराब पीना पड़ा, सैकड़ों बार। दोस्त थे, साथी थे, रूममेट थे, लेकिन हर ड्रिंक के बाद मुझे लगता था कि ये मुझे नहीं करना चाहिए, ये मेरा ध्यान का एंटी में जा रहा है। और फिर वो जिस दिन जीवन में आया, जब मैं समर्थ हो गया, मेरे पास पैसे हो गए, तब मैं शराब नहीं पीता हूँ, मेरी मर्जी। सबसे ज़रूरी था गलत लोगों से दूर हटना, वही मैं नहीं कर पाता था। दिन भर काम करके आया, शाम को अपने रूम में गया, रूम में चार पियक्कड़ बैठे हैं, उनके साथ बैठ करके देसी पीना है, 10-20 रुपया वाला। कितना साल तक, शायद 95 से लेकर के 2002 तक, 7 सालों तक मैं ऐसे कमरे में रहा जहाँ पर चिकन मटन बन रहा हो, शराब चल रही थी, और मुझे बचपन से पसंद नहीं था। अब जिन्हें पसंद है वो खुश रहें कि आज तो मटन बन रहा है तो आज मुर्गा बन रहा, मुझे तो बचपन से पसंद नहीं था। और ऐसे ऐसे लोगों ने मुझे धोखा दिए हैं शराब और मांस के मामले में, जिनका क्षमा मेरे पास नहीं है, मैं क्षमा नहीं कर सकता। बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने मुझे बचपन में ही मछली, अंडा और मांस का सेवन कराना शुरू कर दिया, ज़बरदस्ती। खैर, वो दिन आया, मेरे जीवन में गुरु आए और आज मेरे जीवन से मांसाहार विदा हुआ, मांस, मछली, अंडा साइड हो गया। इतना ही नहीं, धीरे धीरे करके मैं देखता हूँ कि मन के सारे विकृति शांत होते जा रहे हैं, दूर होते जा रहे हैं। अब मन धीरे धीरे ध्यान की तरफ रमने लगा है। बिना जीवन में जो ड्रॉबैक है, आदमी की जो कमी है, उसे दूर किए बिना आगे नहीं बढ़ सकते। आदमी आगे इसलिए नहीं बढ़ता है क्योंकि अपने पीठ के पीछे चार हुक फंसा लेता है और चार हुक उसको पीछे खींचते हैं, वो आगे बढ़ना चाहता है। कैसे बढ़िएगा? ऐसे ही नहीं ज्ञानियों ने कह दिया कि पूरा संसार माया है। सही बात कही, बिल्कुल सही बात कही, लेकिन कभी किसी उम्र में हो गई बेवकूफ़ी मुझसे। मैं अपनी बात कर रहा हूँ, आप लोग की बात नहीं कर रहा हूँ। 2003 मैंने बहुत देर से शादी की, उन्नीस सौ इकतीस, सॉरी मैं इकतीस वर्ष का था तब मैंने शादी की। संन्यास मैंने लिया चौबीस साल की उम्र में, लेकिन संन्यास के बावजूद भी मुझे दिख रहा था कि कुछ तो कामना बची हुई है और उस कामना के कारण मैंने विवाह को हाँ कर दिया। तीन चार पाँच विवाह के प्रस्ताव को मैंने इनकार किया, लेकिन इकतीस साल की उम्र में बुद्धि ने क्या भ्रम पाला कि मैंने शादी कर ली। उसके बाद जो पीठ में जो हुक बंधा है मेरा, वो मुझे क्या आगे बढ़ने देगा। पत्नी आएगी तो बच्चे आएंगे, फिर बेटा आएगा, फिर बेटी आएगी। अब बढ़ो आगे, आप दो कदम बढ़ेंगे वो चार कदम पीछे खींचने को तैयार। ऐसा कभी हुआ है कि आप आगे बढ़ना चाहते हैं, आपकी पत्नी भी आपको आगे बढ़ने में सहयोग करे, हो जाए तो सौभाग्य। ऐसा कभी हुआ है कि आप जिस मार्ग पर चलना चाहते हैं, आपका बेटा भी आपका साथ देने लगे, चलो दो कदम और आप आगे बढ़िए। मैं बहुत कड़वी और सच्ची बात आपसे कह सकता हूँ, बेटा अपने बाप के साथ सारे बुरे कर्म कर सकता है। बहुत सारे लोग हैं, अखबार में तो आप वैसे ही पढ़ते हैं, बेटे ने बाप की कुल्हाड़ी से मार के हत्या कर दी या बाप ने बेटे की हत्या कर दी। ऐसा नहीं कि वन साइड एरो है, दोनों साइड एरो भी चलता है। पूरी संभावना है कि एक बाप इतना गलत हो जाए कि बच्चा उसका तड़पते रह जाए, अपने बच्चे के लिए कुछ नहीं करे, और बच्चा अपने बाप को भूखा मार दे, पूरी संभावना है। बच्चे के पास सारा सुविधा है, उसके पास पैसा भी है, हो सकता है उसका बाप भूखा है, पेट में उसको भूख लगी है, पर बेटा अपना पैसा निकाल के बाप को नहीं देगा। ये मैं इस कलयुग का सबसे बड़ा सच आप सभी को बता रहा हूँ। इस वीडियो के माध्यम से जो लोग भी मेरे दर्शक हैं, मैं बहुत दावे से कहता हूँ कि आपका अपना औलाद, अगर आपके पेट में भूख लगी है और औलाद के जेब में नोट है और उसे सब पता है, वो आपके लिए कुछ नहीं कर सकता। ध्यान दीजिएगा। बेटा और बेटी का तो आसरा छोड़िए सबसे पहले।
पत्नी पर कुछ बोलूँगा नहीं, क्योंकि अब मेरी दुनिया में नहीं रही। किसी के मरे हुए के खिलाफ बोलना बहुत गलत बात है। लेकिन आज भी जब मैं, चूँकि अब मैं सिर्फ इक्यावन साल का हूँ, धीरे धीरे बुढ़ापा की तरफ बढ़ रहा हूँ। एक समय आएगा जब चलने के लिए भी बेटा का सहारा चाहिए, शर्ट पहनने के लिए भी बेटी का सहारा चाहिए, पैंट पहनने के लिए भी बेटा सहारा चाहिए। तब मैं ये बात कह रहा हूँ। बहुत बड़ी गलतफहमी है आदमी को कि बेटा और बेटी मेरे बुढ़ापे का सहारा बनेगा, नहीं बन सकता। लेकिन जो धर्मात्मा है, जो अच्छे लोग हैं, जिन्होंने अपने माता पिता का सेवा किया है, उनका बच्चा उनका सहारा बनेगा, ज़रूर बनेगा। क्योंकि प्रकृति की व्यवस्था यही है। हम अपने पिता और दादा को, पूर्वजों को जो देते आए हैं, वही हमारा बेटा हमको देगा। अगर कोई आदमी सचमुच धर्मात्मा है, शीलवान है, उसने अपने पिता की सेवा की है, अपने दादा की सेवा की है, या किसी बुजुर्ग की, किसी का भी सेवा किया है, उसकी जो संतान होगी वो उसके लिए सब कुछ करेगी। अच्छे और सुयोग्य बेटों की कमी नहीं है धरती पर, बहुत हैं। आदमी का कैरेक्टर क्या है उसके आधार पर उसको वैसी संतान दी जाएगी। हम जिस लायक होंगे वैसी मेरी संतान होगी। और अगर हमारी संतान हमारे लिए प्रॉब्लम बन रही है तो असली प्रॉब्लम मुझमें रहा होगा। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से चूँकि गुरुवार है और आज मैं चाहता हूँ कि दूसरे के अनुभव से भी आप लोग सीखिए, दूसरे के ज्ञान से भी आप लोग सीखिए। बहुत संघर्ष मैंने किया है, इक्यावन साल तक मैंने इतनी गरीबी देखी है। मैंने आपको बताया था 89 डेज हम भूखे रहे, नवासी दिन एक ब्रेड और एक पावरोटी पर मैंने 24 घंटा काटा। फिर अगला दिन एक ब्रेड एक पावरोटी पर 24 घंटे, ऐसे करते करते 89 डेज के बाद पिताजी ने पैसे भेजे तो उससे मैंने खाना खाया था। और तब मैं एक वक्त खाना खाना शुरू किया था कुछ दिनों तक। सार क्या है? सार सिर्फ यही है कि जिसके जीवन में गुरु है वो अपने गरीबी को भी वरदान बना लेगा। याद रखिए, जिसके जीवन में गुरु हैं, ज्ञान है, वो अपने गरीबी को भी वरदान बना लेगा और उससे सीखेगा कि गरीबी एक अभिशाप है। सीखना यही है कि गरीबी एक अभिशाप है, उससे मुक्त होना चाहिए। गरीबी से आप स्वयं भी मुक्त होइए और दूसरे को भी मुक्त करिए। एक दूसरा प्रोफेशनल एटीट्यूड आप याद रखिएगा, अगर आपको पैसे कमाने का शौक़ है तो केवल गलत मार्ग से ही ज़्यादा पैसा कमाया जा सकता है। गलत काम करना होगा, दूसरे का लूटना, छीनना, खसोटना, शोषण करना, यूज करना। मैं धर्मात्माओं की बात नहीं कर रहा हूँ, जो धर्मात्मा है, जो संन्यासी है, मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ। सांसारिक व्यक्ति केवल तभी सफल होता है जब वो लूट खसोट और बेईमानी करता है। कोई कहे कि वो लूट खसोट बेईमानी शोषण नहीं करता है और अरबपति बन गया तो मुझे भी एक बार सोचना पड़ेगा, पता नहीं ये बात में कितनी सच्चाई है। तो वापस मैं लौटता हूँ, असली धन नोट नहीं है। मैं आज भी कहूँगा, फिर कहूँगा, असली धन करेंसी में नहीं है, असली धन नोट में नहीं है, असली धन है रामधन।
ओशो के ध्यान विधि से मैंने राम रतन धन पायो, जिससे राम मिल गए उसे सब मिल गया। मुझे समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। धन कमाइए लेकिन राम रतन धन कमाइए। धन्यवाद।